So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस, कल हम लोगों ने बात की थी, डिस्कशन किया था कि कैसे प्रोफेसर गायतोंडे जो हैं वो पुणे से बॉम्बे आते हैं, बॉम्बे आकर के किस तरीके से वो एक लाइब्रेरी में जाते हैं और वहां जाकर के पता लगाने की कोशिश करते हैं कि जो इतिहास वो जानते थे और जिस तरीके से वर्तमान को वो अपने सामने देख रहे हैं, उस इतिहास में और वर्तमान में कोई मेल जोल नहीं है, दोनों बहुत अलग तरीके का है। उसके बाद उसे पता लगाने के लिए वो एक लाइब्रेरी में जाते हैं, वहां जाकर के सब कुछ पढ़ते हैं, देखते हैं, पता लगाने का प्रयास करते हैं कि किस बिंदु पर जाकर के इतिहास बदल गया। तो जो अब्दाली है और जो मराठा है उनके बीच में जो युद्ध का वृतांत है उसे वो पढ़ते हैं, ध्यान से देखते हैं। बाद में वो एक जहां पर मैदान होता है वहां पर एक सम्मेलन हो रहा होता है, है ना, विशेषज्ञों का या फिर लेक्चर चल रहा होता है, वहां जाकर के भी वो थोड़ा सा तमाशा क्रिएट करते हैं और उन्हें धक्का दे करके, मतलब फिजिकली बॉडीली उन्हें वहां से उतार दिया जाता है, हटा दिया जाता है। आगे की कहानी देखते हैं, आगे की कहानी में क्या होने वाला है। That is all I have to tell Rajendra. अब ये भाई साहब पहुंच गए हैं राजेंद्र के पास और राजेंद्र को सब कुछ बता रहे हैं। ये राजेंद्र वही हैं जो स्टार्टिंग में हमने कहा था कि भैया इस नाम को ध्यान रखना है, ये लास्ट में वापस आएगा, ठीक है। That is all I have to tell, मुझे आपको बस इतना ही बताना है। All I know is that I was found in the Azad Maidan in the morning, कि मैंने अपने आप को अगले दिन सुबह आजाद मैदान में जहां पर वो लेक्चर चल रहा था वहीं पर पाया। But I was back in the world I am familiar with, लेकिन मैं उसी संसार में लौट आया था जिस संसार से, जिस समय से मैं परिचित था। Now where exactly did I spend those two days when I was absent from here. अब बात यह है कि मैं वास्तविकता में एग्जैक्टली कहां था, मैंने अपने वो दो दिन कहां बिताए जब मैं यहां से एब्सेंट था, जब मैं यहां से अनुपस्थित था, जब मैं यहां पर नहीं था, यानी कि जो वास्तविक संसार है इसमें मैं नहीं था, मैं अपने किसी अन्य संसार में था, तो मैं कहां था? अगर तुम कहते हो कि भाई ये सब तुम्हारे दिमाग का केवल भुलावा है, छलावा है, तो वास्तविकता में मैं कहाँ था? क्योंकि वास्तविक संसार में तो मैं था ही नहीं, तो दो दिन मैं कहाँ चला गया, दो दिन मेरी लाइफ के कहाँ चले गए। राजेंद्र वॉज डमफाउंडेड, वो आश्चर्यचकित रह गया बाय the narrative, इस पूरी कहानी को सुनकर के। It took him a while to reply, उसे थोड़ा सा समय लगा क्षण मात्र का इस बात का जवाब देने में। Professor, before just prior to your collision with the truck, professor just आप जब ट्रक से टकरा गए थे, उस ट्रक से टकरा गए थे, उससे जस्ट पहले व्हाट वर यू डूइंग, आप क्या कर रहे थे? राजेंद्र ने पूछा। I was thinking of catastrophe. अब कैटेस्ट्रॉफी क्या होता है? एक बहुत ही शानदार विषय है, कैटेस्ट्रॉफी क्या होता है? एक बहुत ही शानदार विषय है। इतिहास का वह सिद्धांत जो मानता है कि अचानक होने वाली छोटी घटनाओं से इतिहास नया मोड़ ले सकता है। कैटेस्ट्रॉफी एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें इतिहासकार बैठ करके ये आकलन कर रहे होते हैं, ये अंदाजा लगा रहे होते हैं कि ये घटना अगर ऐसे ना होती तो इतिहास कैसा होता। यानी कि एक काल्पनिक इतिहास के बारे में सोचते हैं वास्तविक इतिहास की घटनाओं के आधार पर कि मान लीजिए कि दो पक्षों में युद्ध हुआ, अब ए जीता और बी हारा वास्तविकता में, तो अगर बी जीता होता और ए हारा होता तो इतिहास कैसा होता, इन सबका अंदाजा लगाते हैं वो लोग। Theory and its implications for history, यानी कि इसके सिद्धांत और किस तरीके से इसमें इंप्लीकेशन किया जा सकता है, इसका छिपा हुआ अर्थ क्या निकलेगा, वह इतिहास में क्या होगा क्या नहीं होगा, इसके बारे में मैं सोच रहा था। राइट, I thought so, बिल्कुल सही, मुझे भी यही लगा था। राजेंद्र स्माइल, राजेंद्र ने स्माइल करते हुए कहा। Don't smile smugly, यानी कि अपने आप को संतुष्ट करने के लिए ऐसे मुस्कुराते मत रहो, मतलब मुझे बताओ तो सही क्या सोच करके मुस्कुरा रहे हो। In case you think that it was just my mind playing tricks and my imagination running amok, look at this. अगर तुम्हें लगता है कि केवल मेरा दिमाग ही मेरे साथ ट्रिक्स खेल रहा है या मेरी कल्पनाएं जो हैं वो चल रही हैं, बेलगाम होकर इधर उधर दौड़ रही हैं, लुक एट this, इसकी ओर देखो। एंड ट्रम्फेटली, और विजय, विजयात्मक रूप से, मतलब जैसे वो जीत गया हो, इस आर्ग्यूमेंट को, इस बहस को जीत गया हो, इस रूप से कहता है, Professor Gaitonde produced his vital piece of evidence, a page torn out of a book. तो प्रोफेसर गायतोंडे जो है अपनी जेब से निकालता है एक बहुत ही महत्वपूर्ण टुकड़ा साक्ष्य का। एविडेंस का मतलब होता है साक्ष्य, है ना, आप कह सकते हो सबूत भी कह सकते हो ना, बोलचाल की भाषा में हम इसे क्या कहते हैं, सबूत का एक टुकड़ा निकालता है। अ पेज, एक कागज, torn out of a book, जो एक किताब से फाड़कर निकाला गया था। Rajendra read the text on the printed page, और राजेंद्र जो है उस पन्ने में, उस पेज में जो भी कुछ लिखा होता है, प्रिंट हुआ होता है, उसे पढ़ता है। And his face underwent a change, और उसका चेहरा जो है अचानक से बदल जाता है, गंभीर हो जाता है वो। गॉन वाज द स्माइल, और उसकी हंसी भी चली जाती है। In its place come a grave expression, और उसकी हंसी की जगह पर एक बहुत ही गंभीर मुद्रा ले लेती है, यानी कि उसका एक्सप्रेशन, चेहरे का जो भाव है वो बहुत ही गंभीर हो जाता है। He was visibly moved, प्रकट रूप से ऐसा लग रहा था, मतलब उसको राजेंद्र को देख करके ऐसा लग रहा था कि वो हिल गया है अंदर से इस कागज को पढ़कर। Gangadhar Pant pressed home his advantage, और गंगाधर पंत जो है उसने सही तरीके से इसका फायदा उठाया था। I had inadvertently slipped the Bhakar in my pocket as I left the library. Inadvertently का, इनएडवर्टेंटली का मतलब ये होता है लापरवाही से या गलती से मैंने जो एक कागज था जिस कागज पर ये घटना ने कैसे मोड़ लिया, वो जो लिखा हुआ था उसे गलती से मैंने अपनी पॉकेट में रख दिया था। As I left the library, जब मैं लाइब्रेरी से निकल रहा था। I discovered my error when I was paying my meal, और मुझे अपनी गलती का तब एहसास हुआ जब मैं अपने खाने के पैसे का भुगतान कर रहा था। I had intended to return it the next morning, और मेरा इरादा था, मैं पूरा श्योर था कि अगले दिन सुबह मैं ये वापस लाइब्रेरी में लौटा दूंगा। But it seems that in the melee of Azad Maidan, लेकिन ऐसा लगता है कि जो मेला था आजाद मैदान में लगा हुआ, द बुक वॉज लॉस्ट, किताब खो गई। Only this torn off page remained, केवल ये फटा हुआ कागज ही मेरे पास बाकी रहा। लकीली फॉर मी, मेरे सौभाग्य की बात है, the page contains vital evidence, कि ये मेरे ही सौभाग्य की बात है कि इस पेज के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण सबूत या साक्ष्य हैं। Rajendra again read the page, Rajendra ने फिर से उस पेज को पढ़ा। It describe how Vishwas Rao narrowly miss the bullet, और इसमें लिखा गया था कि कैसे विश्वास राव जो है उससे नैरोली मतलब बहुत ही कम दूरी से बुलेट मिस हो गई थी। And how that event take as omen by Maratha army, और किस तरीके से ये जो घटना है इसे शगुन माना गया मराठा आर्मी के द्वारा। Turn the tide in their favour, और जो भी घटनाक्रम था, टाइड मतलब जो भी आगे घटनाएं होने वाली थी उसे मराठाओं के पक्ष में मोड़ दिया था अब्दाली के बजाय। Now look at this, Gangadhar Pant produce his own copy of Bhau Sahebachi Bhakad, opened at the relevant page. और अब इसे देखो, गंगाधर पंत जो है अपनी खुद की जो भाऊ साहेबाची भाकड़ नाम की किताब थी उसे खोलता है, उसे निकालता है और उसमें वही पेज खोल करके उसे देता है जो उस घटना से संबंधित होता है। The account ran thus, और उसमें कहानी कुछ इस प्रकार से चलती है। And then Vishwas Rao guided his horse to the melee where the allied troops were fighting and he attacked them and God expressed his displeasure. He was hit by the bullet. और तभी विश्वास राव, अब जो कहानी है, जो भाई भाऊ साहिबाची भाकड़ नाम की किताब में जो कहानी लिखी हुई है उस पेज पे वो क्या है, और तभी विश्वास राव जो है अपने घोड़े को आदेश देता है, गाइड करता है, निर्देश देता है कि भैया उसे वहां ले जाए जहां पर महान या बड़े योद्धा के जो ट्रुप्स हैं वो लड़ रहे हैं, वर फाइटिंग। ही अटैक देम, वह जाकर उन पर अटैक कर देता है। And God expressed his displeasure, और भगवान जो है यहां पर अपनी नाराजगी जाहिर करते हैं। He was hit by the bullet, और उसे गोली लग जाती है। Professor Gaitonde, you have given me food for thought. Professor Gaitonde, आपने मुझे खाना दिया है, मतलब कुछ ऐसा एक चीज दे दी है जिस पर मैं विचार कर सकूं। Until I saw this material evidence I had simply put your experience down to fantasy. अगर मैं ये मटेरियल ऑफ एविडेंस यानी ठोस सबूत अगर नहीं देखता तो जो तुम कह रहे हो, जो तुम कहानी बता रहे हो, मैं उसे सीधे तौर पर कल्पना मान लेता। But facts can be stranger than fantasies, लेकिन कई बार सत्य जो है वो कल्पनाओं से भी परे हो सकते हैं, यानी कल्पनाओं से भी अजीब हो सकते हैं। कई बार कल्पनाएं उतनी अजीब नहीं होती जितने सत्य अजीब होते हैं। As I beginning to realise, जैसा कि मैं महसूस करना शुरू कर रहा हूं। फैक्ट्स, तथ्य, what are the facts, क्या है तथ्य? I am dying to know, Professor Gaitonde said. Professor Gaitonde ने कहा मैं जानने के लिए मरा जा रहा हूं कि सत्य है क्या, वास्तविकता है क्या। राजेंद्र मोशन्ड हिम, राजेंद्र जो है उसने संकेत किया टू साइलेंस, चुप होने के लिए, एंड स्टार्टेड पेसिंग, और इधर उधर कमरे में चलने लगा। Obviously under great mental strain, obviously यानी कि स्वाभाविक सी बात है कि भैया वह बहुत ज्यादा मानसिक तनाव में था। फाइनली अंततः he turned around and said, वह प्रोफेसर गायतोंडे की ओर मुड़ता है और कहता है I will try to rationalise your experience on the basis of two scientific theories as known today. मैं तर्क के जरिए बताने की कोशिश करूंगा तुम्हारे इस अनुभव को जो कि दो वैज्ञानिक सिद्धांतों पर निर्भर है जैसा कि हम आज जानते हैं। Whether I succeed or not in convincing you for the facts, तो हो सकता है शायद मैं सफल हो जाऊं या नहीं भी हूं कि मैं संतुष्ट कर पाऊं तुम्हें इन फैक्ट्स या तथ्यों के जरिए। ओनली you can जज, मैं संतुष्ट तुम्हें कर पा रहा हूं या नहीं कर पा रहा हूं इसका जजमेंट यानी ये केवल तुम ही जज कर सकते हो, तुम ही पता लगा सकते हो कि तुम संतुष्ट हो रहे हो या नहीं हो रहे हो मेरी बात से। For you have indeed pass through a fantastic experience, ये तो बात निश्चित है कि तुम एक शानदार या लाजवाब अनुभव से गुजरे हो, और या फिर मोर करेक्टली अगर ज्यादा सही तरीके से कहूं तो कैटेस्ट्रॉफिक एक्सपीरियंस। वापस वही कैटेस्ट्रॉफिक क्या होता है कि जहां पर हम इतिहास की घटनाओं में ये पता लगाने का प्रयास करते हैं कि ये घटना ऐसे ना हुई होती, कुछ और हुआ होता तो क्या होता, है ना। प्लीज कंटिन्यू, प्लीज अपनी बात को कंटिन्यू कीजिए Rajendra. I am all ears. All ears का मतलब होता है मैं ध्यान से आपकी बात को सुन रहा हूं। प्रोफेसर गायतोंडे रिप्लाइड, वह जवाब देता है। Rajendra continue pacing as he talked, और राजेंद्र जो है लगातार कमरे में इधर उधर इधर उधर चलता रहता है। जब वह बात कर रहा होता है तो वह चलता रहता है, बात करता रहता है, क्योंकि उसे भी सोचना पड़ रहा है कि क्या बोलूं क्या नहीं बोलूं, यहाँ तो भसड़ हो गई है। You have heard a lot about catastrophe theory at that seminar. उन उस सेमिनार के अंदर जो विद्वानों की गोष्ठी, मतलब जहां पर विद्वान लोग बैठ करके अपनी अपने तर्क देते हैं या अपनी अपनी जो भी रिसर्च होती है उसको बताते हैं, तुमने बहुत कुछ सुना है कैटेस्ट्रॉफी थ्योरी के बारे में। Let us apply it to the battle of Panipat. चलो अपन दोनों मिलकर के इसे बैटल ऑफ पानीपत पे अप्लाई करते हैं। Wars fought face to face, वे जंग या युद्ध जो है आमने सामने लड़े गए। फेस टू फेस का मतलब होता है आमने सामने। ऑन ओपन ग्राउंड्स, खुले मैदानों में। Offer excellent examples of this theory, जो कि हमें हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं, लाजवाब एग्जाम्पल हमें देते हैं इस सिद्धांत का। The Maratha army was facing Abdali troops, Maratha army जो है वो सामना कर रही थी अब्दाली की सैनिक टुकड़ियों का। On the field of Panipat, Panipat के मैदान में। There was no great disparity between the latter's troop, और बहुत ज्यादा असमानता नहीं थी दोनों, यानी बाद वाला जो ट्रूप था, बाद वाला ट्रूप कौन सा कहलाएगा, तो अब्दाली वाला, है ना। तो Maratha army was facing Abdali troop, तो यहां पर अब्दाली का नाम बाद में आया है ना, और यहां पर लेटर वर्ड आया है ना, लेटर्स ट्रूप्स, यानी कि जो बाद वाला है, बाद वाला कौन है, अब्दाली है। तो अब्दाली के troops and the opposing forces, और सामना करनी करते हुए ताकतों का। देयर आर्मर वॉज कंपेरेबल, उनके जो हथियार आदि थे वो भी तुलनीय थे, मतलब उनको कंपेयर किया जा सकता था, मतलब दोनों के समान हो सकते थे। So a lot depended on the leadership and the morale of the troops. तो ज्यादातर चीजें, अब देखो ये कह रहा है कि मराठा की आर्मी और अब्दाली की आर्मी दोनों लगभग बराबर थी, दोनों के हथियार बर-, लगभग बराबर थे, तो दोनों के जीतने की और दोनों के हारने की संभावना हो सकती है। अब ज्यादातर चीज जो है वो ना तो सैनिकों पर या सैनिक टुकड़ियों पर निर्भर है, ना ही हथियारों पर निर्भर है हार और जीत। किस पर निर्भर है? तो सबसे पहली बात तो लीडरशिप पर, नेतृत्व पे, कि उनका नेतृत्व कौन और कैसे कर रहा है। दूसरा चीज उनका मॉरल, उनका मनोबल कैसा है ट्रूप्स का। ट्रूप्स का मतलब होता है सैनिक टुकड़ियों का। The juncture at which Vishwas Rao the son of and heir of the Peshwa, अब परिस्थिति या संयोग ऐसा बन रहा है जिसके अंदर विश्वास राव जो कि बेटा है और उत्तराधिकारी है पेशवा का, वॉज किल्ड, वह मारा गया, prove to be the turning point, और यही चीज टर्निंग पॉइंट बनी उस युद्ध के लिए। ठीक है, जैसे ही विश्वास राव मरा, अब देखो एक छोटी सी बात है, पहले यही होता था सैनिक टुकड़ियों में, जो अगर सेना का जो सेनापति है, नेता है, अगर वो मर गया तो पूरी की पूरी सेना का मनोबल टूट जाता था कि अब क्या है, कुछ नहीं, हथियार डाल दो भाई, हमारे तो नेता ही मर गए। तो यही चीज है कि विश्वास राव जैसे ही मरा वही टर्निंग पॉइंट, यानी कि वही सबसे मुख्य बिंदु साबित हुआ एज हिस्ट्री हैज इट, जैसा कि इतिहास में लिखा गया है। His uncle Bhau Saheb rushed into the melee and was near was never seen again. और उनके जो अंकल थे भाऊ साहेब, वो भाग करके उस मेले में, उस युद्ध के उस झुंड में गए और फिर कभी दिखाई नहीं दिए। Whether he was killed in battle और सर्वाइव्ड इज नॉट नोन. हो सकता है शायद या शायद या शायद तक या तो वो मारे गए बैटल में या फिर वो बच गए, ये बात किसी को पता नहीं है। But for the troops at the particular moment, लेकिन अगर हम ट्रूप्स की बात करें, सैनिक टुकड़ियों की बात करें उस पर्टिकुलर मोमेंट पे, that blow of losing their leaders was crucial. जिन पर, जिनको झटका लगा, ब्लो लगा कि भाई उन्होंने अपने लीडर्स को खो दिया है। तो इधर से साहब क्या हुआ, विश्वास राव की मृत्यु हो गई, भाऊ साहेब जो है वो गायब हो गए, दिख ही नहीं रहे, जिंदा है मर गए, कुछ पता ही नहीं चल रहा। तो जो भी सैनिक टुकड़ियां थी उन्होंने अपने मनोबल को खो दिया, क्योंकि लीडर वॉज क्रूशियल, तो लीडर्स जो हैं जिन्हें वो खो चुके थे वो बहुत ही महत्वपूर्ण थे। They lost their moral, उन्होंने अपने मनोबल को, यानी कि जो मन की शक्ति होती है उसे खो दिया, फाइटिंग स्पिरिट, लड़ने की जो ऊर्जा थी उसे खो दिया। There followed an utter rout, और वहीं पर एक करवाहट भरी पराजय का उन्हें सामना करना पड़ा। एग्जैक्टली प्रोफेसर, बिल्कुल ऐसा ही हुआ professor. And what you have shown me on that torn page is course taken by the battle, और जो तुमने मुझे कागज दिखाया है, फटा हुआ पेपर जो दिखाया है, उस पे बैटल में क्या हुआ ये दर्शाया गया है। When the bullet missed Vishwas Rao, और किस परिस्थिति में दर्शाया गया है, अगर बुलेट नहीं लगती विश्वास राव, अगर बुलेट नहीं लगती तो यानी कि ये पेपर भी एक कैटेस्ट्रॉफी का ही एग्जाम्पल है। किसी ने लिखा होगा कि अगर नहीं लगती तो आज भारत ऐसा होता। A crucial event gone the other way, और जो महत्वपूर्ण घटना थी वह दूसरे तरीके से दर्शाई गई। And its effect on the troops was also opposite, और इसका जो प्रभाव दिखाई दे रहा है सैनिक टुकड़ियों पर वो भी विपरीत है। It boosted their morale, इसकी वजह से जो सैनिक टुकड़ियां थी उनका मनोबल बढ़ गया। And provided just the extra impetus that made all the difference, Rajendra said. अब राजेंद्र ने ये पूरी बात उसको समझाने की कोशिश की कि भैया उससे उनका मोरल, मोरल जो है, मोरल जो है वो बूस्ट हुआ, जिसकी वजह से एक्स्ट्रा इम्पिटस, उन्हें एक्स्ट्रा साहस, एक्स्ट्रा प्रेरणा मिली, जिसकी वजह से ही ये सारा अंतर पैदा हुआ। रिप्लाई किया किसने? राजेंद्र ने ये बात समझाने की कोशिश की प्रोफेसर गायतोंडे को। मे बी सो, ऐसा हो सकता है। Similar statements are made about the battle of Waterloo, बिल्कुल ऐसे ही जो स्टेटमेंट है वो वाटरलू का जो जंग हुआ था उसके बारे में भी कहा जाता है। Which Napoleon had could have won, अगर वाटरलू का जो जंग हुआ था उसमें अगर नेपोलियन जीत गया होता, but we live in a unique world which has a unique history, तो हम एक ऐसे अद्वितीय संसार में जी रहे होते जिसकी बहुत ही अलग सा इतिहास होता। तो वाटरलू जो है वो नेपोलियन का आखिरी युद्ध था जिसके अंदर उसने सरेंडर कर दिया था और सारी की सारी शर्तें जो हैं वो ऑपोजिट पार्टी की मान ली थी। This idea of it might have been is okay for the sake of speculation but not for reality. तो ये जो विचार है कि ऐसा हुआ होता तो, क्या विचार है इतिहास के बारे में? ऐसा विचार है कि अगर ऐसा हुआ होता तो क्या होता। तो ये भैया अनुमान लगाने के लिए तो ठीक है, it is is okay for the sake of speculation, मतलब अगर आप अनुमान लगाना चाहते हो कि अगर वाटरलू का युद्ध अगर नेपोलियन नहीं हारा होता तो इतिहास ऐसा होता, तो अंदाजा लगाने के हिसाब से तो ये बात ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बट not for reality, लेकिन वास्तविकता के लिए ठीक नहीं है, गंगाधर पंत ने कहा।
I take issue with you there, मैं इस मुद्दे को तुम्हारे साथ वहीं ला रहा हूं। इनफैक्ट वास्तविकता में that bring me to my second point, और यही जो बात है मुझे अपने दूसरे बिंदु पर लाती है, which you may find strange, जो तुम्हें अजीब लग सकती है, but please hear out me Rajendra said. लेकिन राजेंद्र ने कहा प्लीज एक बार पहले मुझे सुन लो, मैंने अभी तक अपना एक ही बिंदु कहा है, एक ही पॉइंट कहा है, एक और पॉइंट है जो मैं कहना चाहता हूं, तो प्लीज पहले मुझे सुन लो। गंगाधर पंत लिसेंड एक्सपेटेंटली, एक्सपेटेंटली का मतलब होता है आतुरतापूर्वक, बहुत ही ज्यादा जल्दबाजी दिखाते हो। हाँ हाँ बताओ बताओ, दूसरा पॉइंट क्या है, मैं बहुत आतुर हूं, उत्सुक हूं तुम्हारी बात सुनने के लिए। गंगाधर पंत जो है बहुत ही आतुरता से उसे सुनता है, जैसा कि राजेंद्र कहना जारी रखता है। What do we mean by reality, हमारा रियलिटी से हमारा क्या तात्पर्य है, वास्तविकता है क्या? वास्तविकता जब आप कहते हो तो इससे आप क्या बताना चाहते हो? We experience it directly with our senses और इनडायरेक्टली विया इंस्ट्रूमेंट्स। तो हम इसे अनुभव करते हैं प्रत्यक्ष रूप से अपने सेंसेस से। सेंसेस कहा जाता है इंद्रियों को, हम इंद्रियों से। अब भाई ये जैसे कि ये स्टाइलस ब्लैक है, कैसे पता चल रहा है कि रियलिटी में ये ब्लैक है? क्योंकि हम अपनी आंखों से देख रहे हैं और हमें पता है कि इस रंग को काला रंग कहते हैं, इसलिए हम कह रहे हैं ब्लैक है, ठीक है। तो थोड़ा सा हम लोग जा रहे हैं फिलोसफी के अंदर, थोड़ा ध्यान रखना ना, कहीं स्लिप मत हो जाना, ठीक है। तो डायरेक्टली सेंसेस से हम लोग पता लगाते हैं कि भाई ये चीज सही है कि नहीं है, या फिर इनडायरेक्टली अप्रत्यक्ष रूप से इंस्ट्रूमेंट्स यानी कि कुछ संसाधनों से हम पता लगाते हैं। But is it limited to what we see, लेकिन क्या ये वहीं तक सीमित है जो हम देखते हैं वहां तक? Does it have other manifestation, या ये किसी और रूप में भी प्रकट हो सकता है? That reality may not be unique has been found for experiments on very small systems of atoms and their constituents. तो रियलिटी, वास्तविकता जो है वो ऐसा हो सकता है कि यूनिक ना भी हो, संभावना है कि वह यूनिक ना हो, अद्वितीय ना हो। हैज बीन फाउंड, और वो पाई जाती है फ्रॉम एक्सपेरिमेंट्स, एक्सपेरिमेंट करके ऑन वेरी स्मॉल सिस्टम, छोटे छोटे तंत्रों के माध्यम से, ऑफ एटम, जो कि एटम से बने हुए होते हैं, है ना, there constituent, और वो एटम का निर्माण करने वाले तत्वों से बने होते हैं। यानी कि जो एटम्स बने हैं उसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं, छोटे छोटे तत्व जो हैं, वो पार्टिकल से बनकर के वो चीजें बनती है। एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम पता लगाते हैं कि ये सत्य है, ये सत्य नहीं है। ऐसा यूनिक एक्सपेरिमेंट से पता लगाया जा भी सकता है, नहीं भी लगाया जा सकता, वो यूनिक भी हो सकता है। When dealing with such systems, the physicist discover something startling. तो जब ऐसे किसी सिस्टम से या तंत्र से हम डील कर रहे होते हैं, तब फिजिसिस्ट यानी कि भौतिक वैज्ञानिक जो है वे डिस्कवर कर, उन्होंने डिस्कवर किया कुछ ऐसा जो कि चौंका देने वाला था। The behaviour of this system can not be predicted, यानी कि जो बिहेवियर है, जो व्यवहार है इन तंत्रों का, इन्हें पहले से एडवांस में प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता। प्रिडिक्ट करने का मतलब होता है इनकी भविष्यवाणी नहीं की जा सकती कि भाई ये जो हम खोज कर रहे हैं इस खोज से ऐसा होगा, तो हम पहले से नहीं जानते, हम तो खोज करते हैं, जो नतीजा आता है उसको रिकॉर्ड करते हैं, उस नतीजे को हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, उसको पूर्व में ही अनुमान नहीं लगाया जा सकता। Definitely even if all the physical laws governing those systems are known, definitely निश्चित तौर पर भले ही सारे के सारे जो फिजिकल लॉज हैं, नियम हैं, वो गवर्न कर रहे हो, शासन कर रहे हो उस सिस्टम पर जिसे हम जानते हैं। तो जो भी हम, जैसे कि हम जानते हैं कि अगर हम दो चीजों को मिलाएंगे तो क्या नतीजा निकलेगा, और फिजिक्स के नियम पहले ही बता देते हैं कि ये नतीजा निकलना चाहिए, लेकिन फिर भी हर बार वही नतीजा निकले ऐसा कोई आवश्यक नहीं है। कई बार नतीजे अलग होते हैं, इसलिए हम उन्हें प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। हम केवल और केवल क्या कर सकते हैं, हम केवल और केवल एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं और उसका जो भी रिजल्ट निकलेगा बाद में सामने आ जाएगा, प्रिडिक्शन हम नहीं कर पाएंगे। टेक एन एग्जाम्पल, एक उदाहरण ले लो। I fire an electron from a source, मैं फायर करता हूं, चलाता हूं एक इलेक्ट्रॉन को एक सोर्स से, एक संसाधन से। Where where will it go, ये वह कहां जाएगा? If I fire a bullet from a gun in a given direction at a given speed, I know where it will be at a later time, but I cannot make sure and assertion for the electron. अब देखो, अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन को फेंकूं और एक गोली चलाऊं तो दोनों में अंतर है। एक गोली अगर मैं चला रहा हूं तो जिस डायरेक्शन में मैं चला रहा हूं तो मुझे पता है कि कितनी स्पीड से जाएगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, और कितने समय में कहां पर वो पहुंच जाएगी। ठीक है, गोली के बारे में तो मुझे पता होगा, लेकिन अगर उसकी जगह मैं एक इलेक्ट्रॉन फेंकूं तो मेरे को उसका कोई अंदाजा नहीं होगा। But I can not make such an assertion for an for the electron. तो एक इलेक्ट्रॉन के लिए मैं ऐसा कोई दावा नहीं कर सकता हूं। It may be here there anywhere, वो यहां वहां कहीं भी हो सकता है। I can at best quote odds for it being found in a specified location at a specified time. मैं बेस्ट से बेस्ट ये कर सकता हूं कि मैं कोट कर सकता हूं ऑड्स को। ऑड्स को मतलब जो भी चीजें विपरीत अवस्था में होंगी उन्हें बता सकता हूं कि भैया वो स्पेसिफाइड लोकेशन पे किसी विशिष्ट स्थान पर किसी विशिष्ट समय में होगा। लेकिन यहां भी मैं केवल अंदाजा लगा सकता हूं, कोट कर सकता हूं, मैं एग्जैक्टली नहीं बता सकता जैसे मैं बुलेट या गोली के बारे में बता पा रहा हूं। द लैक ऑफ डिटर्मिनिज्म, यानी कि पूर्व में निश्चित कर देना या पूर्व में निर्धारित कर देने की जो कमी है, लैक का मतलब होता है कमी होना, इन क्वांटम थ्योरी, भौतिक शास्त्र में, भौतिक शास्त्र के जो परमाणुओं से भी सूक्ष्म टुकड़ों का अनियमित व्यवहार का सिद्धांत है, उसमें इवन एंड इग्नोरेमस, यानी कि एक अज्ञानी अगर हिस्टोरियन, एक अज्ञानी जिसको ज्ञान नहीं है हिस्ट्री का, ऐसा जो इतिहासकार है, like me has heard of it, उसने भी इसके बारे में सुना है, प्रोफेसर गायतोंडे कहते हैं। So imagine many world pictures, बहुत सारे संसार के जो चित्र हैं, in one world that electron is found here, एक संसार में वो इलेक्ट्रॉन यहां पाएगा, यहां पाया जाएगा, इन अदर अनदर, और दूसरे संसार में जाएंगे it is over there, तो शायद वो वहां पाया जाएगा, इन येट अनदर, और अगर तीसरे किसी संसार में हम चले जाते हैं it is in still different location, फिर भी वह किसी नई जगह पर पाया जाएगा। यानी कि संसार, जिस संसार को हम जानते हैं उस संसार के बारे में तो हम कह सकते हैं कि यहां से इलेक्ट्रॉन फेंका तो वहां जाके गिरेगा, लेकिन किसी अन्य संसार की अगर हम बात करेंगे तो हो सकता है किसी दूसरी जगह पर हो, किसी तीसरे संसार की हम बात करेंगे तो हो सकता है किसी तीसरी जगह पर हो, तो हम उसका सही सही अंदाजा नहीं लगा सकते हैं, ऐसे कहा गया। Once the observer finds where it is, और एक बार जो भी ऑब्जर्व करने वाला व्यक्ति अगर वह पा लेता है कि भैया वह इस जगह पर है, we know which world we are talking about, तो हम जान जाएंगे कि हम कौन से संसार की बात कर रहे हैं, क्योंकि अलग-अलग संसार में अलग-अलग लोकेशन है। अगर मैं कहता हूं कि मैंने इलेक्ट्रॉन फेंका और मुझसे 30 फीट की दूरी पर जाकर वो गिरा, तो मैं मान लूंगा कि हम इस संसार में, जिस संसार को हम सब जानते हैं। और अगर वहीं वह 50 फीट की दूरी पर और मैंने सीधा फेंका था और राइट हैंड साइड पे घूम गया, तो हम मानेंगे अच्छा 50 गया ना, तो इसका मतलब उस वाले संसार की बात हो रही है, इस वाले संसार की बात नहीं हो रही है। But all those alternative worlds could exist just the same, लेकिन वो सारे के सारे वैकल्पिक या अलग-अलग जो संसार हैं वो एग्जिस्ट करते हैं, वे अस्तित्व में होते हैं एक ही समय पर। राजेंद्र थोड़ा सा ठहरा टू मार्शल, अपने आप को व्यवस्थित करने के लिए, his thoughts, अपने विचारों को व्यवस्थित करने के लिए। मतलब वो जो कह रहा है, देखो क्वांटम फिजिक्स की ये सारी की सारी बातें जो हैं ये थोड़ी सी जटिल होती है समझने में, इसलिए राजेंद्र यहां पर रुकता है और अपने विचारों को एक सही क्रम में रखता है ताकि वो अपनी बात को सही तरीके से कह पाए, सामने वाला समझ पाए। But is there any contact between those many worlds, लेकिन क्या कोई भी आपसी कॉन्टैक्ट, संबंध होता है, संपर्क होता है क्या इन सारे के सारे संसारों में? Professor Gaitonde asked, professor Gaitonde ने कहा, यस एंड नो, हाँ और ना। इमेजिन टू वर्ल्ड्स, कल्पना करो दो संसारों की। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए, इन बोथ, दोनों ही संसारों में electron is orbiting the nucleus. Orbiting का मतलब होता है परिक्रमा करना, ऐसे गोल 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 उसके घूमना, किसके? न्यूक्लियस के चारों ओर, ठीक है, परमाणु केंद्र के चारों ओर वह एक कक्ष में परिक्रमा करता है। ऑफ एन एटम, एक अणु में। Like planets around the sun, जैसे कि प्लेनेट जो है, जितने भी ग्रह होते हैं वह सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक है।
गंगाधर पंत इंटरजेक्टेड, उसने बीच में ही टोकते हुए कहा, not quite, नहीं ऐसा, बिल्कुल ऐसा नहीं है। We know the precise trajectory of the planet, हमें प्रिसाइज मतलब निश्चित तौर पर पता है कि क्या मार्ग है प्लेनेट का, ठीक है। तो जैसे कि ये आप यहां देखोगे ना चित्र में तो आपको ये दिखेगा कि ये इसी जगह पर घूमेगा, ये यहीं से घूमेगा और ये हमेशा इसी सर्किल के अंदर घूमता रहेगा, ठीक है। The electron could be orbiting in any of large number of specified state, और इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑर्बिट कर सकता है किसी भी बड़ी संख्या में जो स्पेसिफाइड यानी कि जो पहले से बताया गया है उस स्टेट के अंदर, स्थिति के अंदर, उन स्थितियों के अंदर। These states may be used to identify the world, और ये जो स्टेट्स हैं, ये जो स्थितियां हैं जिसके अंदर कोई भी आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो परिक्रमा कर रहा है, गोल गोल घूम रहा है, उससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उससे हम पहचान सकते हैं कि ये कौन सा संसार है। इन स्टेट नंबर वन, पहली स्थिति में we have the electron in a state of higher energy. एक पहली स्थिति में अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि हमारा इलेक्ट्रॉन जो है वो हायर एनर्जी के स्टेट के, स्टेट के अंदर है। दूसरे स्टेट में हम देख सकते हैं it is a state of lower energy, जहां पर उसकी ऊर्जा कम होगी। It can make a jump from higher to low energy and send out a pulse of radiation, और हो सकता है it can jump, वह जंप कर सकता है हाई एनर्जी से लो एनर्जी के अंदर, और वह बाहर भेज सकता है रेडिएशन के एक पल्स को, एक छोटी सी धड़क को। और a pulse of radiation can knock it out, और हो सकता है कि एक पल्स जो है रेडिएशन की, विकिरण की, वो उसे बाहर की ओर धक्का दे दे of state number two into state number one, यानी स्टेट नंबर टू से स्टेट नंबर वन के अंदर हो सकता है कि भाई वो धक्का दे करके और विकिरण को बाहर भेज दे, दूसरी स्थिति में भेज दे। यहां पर ये कहना क्या चाह रहा है पूरी बात से, तो यहाँ पे ये सीधी सी बात कह रहा है कि भैया एक संसार से दूसरे संसार के अंदर हम एक स्टेट वन देखते हैं, स्टेट टू देखते हैं, एक में लो एनर्जी है, एक में हाई एनर्जी है। ऐसा भी तो हो सकता है कि भैया एक ऐसी स्थिति भी हो जहां पर लो से हाई या हाई से लो जा रही हो स्थिति, ठीक है, यानी कि चेंज कर रही हो अपने आप को, और जब वो चेंज कर रही होगी अपनी एनर्जी अपने आप को लो टू हाई के अंदर, तब हो सकता है उसके अंदर से रेडिएशन बाहर निकलना शुरू कर दे और स्थिति जो है लो टू हाई या हाई टू लो जाने में स्टेट वन से स्टेट टू चली जाए या स्टेट टू से स्टेट वन चली जाए, ठीक है। ये सब काल्पनिक बातें हो रही है, इनका वास्तविक संसार से कोई लेना देना नहीं है भाई, इसलिए कंफ्यूज मत होना। ये केवल और केवल समझने का प्रयास कर रहे हैं कि यार क्या-क्या हो सकता है। और रिसर्च ऐसे ही होती है, बेतुकी बातों से। ऐसा नहीं होगा तो ऐसा हो जाएगा तो कैसा होगा, और ऐसा हो गया तो ऐसा होने पर ऐसा कैसे होगा। तो यही सब चल रहा है अभी इस चैप्टर के अंदर, ठीक है। ये केवल और केवल कल्पनाएं कर रहे हैं। सच ट्रांजिशंस, इस तरह के जो परिवर्तन है, एक स्थिति से दूसरी स्थिति में परिवर्तन होना जो है, are common in microscopic systems, यानी कि बहुत ही सूक्ष्म स्तर पर जो सिस्टम्स होते हैं, तंत्र होते हैं, उनमें ऐसे ट्रांजिशंस होना, ऐसे परिवर्तन होना बहुत ही स्वाभाविक सी बात है। What if it happened on a microscopic level, sorry, what if it happened on a macroscopic, अगर ये विराट स्तर पे हो तो, अगर मेट्रो, अ, मैक्रोस्कोपिक लेवल पर अगर ये होगा तो भाई बहुत सूक्ष्म स्तर पे तो ये होता ही है, लेकिन अगर बहुत विराट या विशाल स्तर पर अगर ऐसा हो तो। राजेंद्र सेड, राजेंद्र ने कहा, I get you, मैं तुम्हें समझ रहा हूं। I get you का मतलब ठीक है, मैं तुम्हारा पॉइंट समझ गया। You are suggesting that I made a transition from one world to another world and back again, यानी कि तुम ये कहना चाह रहे हो कि मैं एक संसार से दूसरे संसार में चला गया और फिर से वापस लौट आया। गंगाधर पंत ने पूछा, मतलब तुम यही कहना चाह रहे हो ना। तो यहां पर क्या हो रहा है कि राजेंद्र कहना चाह रहा है कि भैया एक ही समय में साइमल्टेनियसली बहुत सारे वर्ल्ड हैं, सब जगह पर युद्ध चल रहे हैं अब्दाली और, अ, मराठाओं के बीच में। इस संसार में, जिस संसार को हम जानते हैं, यहां अब्दाली जीत गया, मराठा हार गए। और हो सकता है कि तुम कुछ क्षण के लिए दूसरे संसार में चले गए हो, दो दिन के लिए दूसरे संसार में चले गए हो, जहां एक्चुअली मराठा जीते थे, मतलब वहां उस दूसरे संसार की वास्तविकता क्या है, मराठा जीत गए थे और अब्दाली हार गया था। तो तुम उस संसार का अनुभव करके वापस इस संसार में लौट आए हो। तो यहां पर गंगाधर पंत पूछ रहा है कि तुम यही कहना चाह रहे हो ना। फैंटास्टिक थॉट it seem, शानदार लाजवाब विचार ये प्रतीत हो रहा है। This is the only explanation I can offer, केवल यही एकमात्र व्याख्या है जो मैं अभी तुम्हें बता सकता हूं। My theory is that catastrophic situation offer radically different alternatives for the world to proceed. तो यहां पर वह कहता है मेरा जो सिद्धांत है कैटास्ट्रोफिक सिचुएशन का, कैटास्ट्रोफिक मतलब इतिहास में होने वाले परिवर्तनों की परिस्थिति का, वह मूल रूप से यही बात ऑफर करता है कि अलग-अलग डिफरेंट अल्टरनेटिव हो सकते हैं for the world to proceed, संसार के अंदर आगे बढ़ने के लिए। It seems that so far as reality is concerned all alternatives are viable but the observer can experience only one of them at a time. बहुत ही शानदार बात है। It seems That so far, मतलब ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है, reality is concerned all alternatives, यानी वास्तविकता जो है उसे हमें सभी विकल्पों के साथ मानना होता है। आर वाइबल, यानी कि सारी चीजें सत्य है, रियलिटी रियलिटी है, but the observer can experience only one of them at a time. लेकिन ऑब्जर्वर, जो भी व्यक्ति उस रियलिटी को महसूस कर रहा है, वह एक रियलिटी को एक बार में, एक समय में एक ही रियलिटी को महसूस कर सकता है, सारी रियलिटीज को एक बार में महसूस नहीं कर सकता। ठीक है, अब यहां पर इस बात को हम समझते हैं थोड़ा सा, दो मिनट रुक करके। यहां पर बात क्या हो रही है कि भैया तुम जब तक इस संसार में थे तब तक तुमने इस संसार की रियलिटी को महसूस किया, जैसे ही तुम किसी दूसरे संसार में गए तो तुम वहां की रियलिटी महसूस कर सकते हो, लेकिन यहां की नहीं कर सकते क्योंकि तुम्हारा संसार बदल गया। तो एक बार में तुम एक ही संसार की रियलिटी को महसूस कर सकते हो by making a transition. Transition मतलब एक संसार से दूसरे संसार में जा करके। You are able to experience two worlds although one of one at a time. तो एक संसार से दूसरे संसार में जब तुम गए तब तुमने दोनों संसारों का अनुभव लिया, लेकिन एक बार में तुम एक ही संसार का अनुभव ले पा रहे थे। The one you live in now and the one where you spend two days. तो दो संसार हो गए, एक वह संसार जहां तुम अभी जी रहे हो, दूसरा वह जहां तुम दो दिन बिताकर आए हो। One has the history we know, एक संसार का इतिहास ऐसा है जिसे हम जानते हैं, the other a different history, और दूसरा संसार जिसमें तुम दो दिन बिता के आए हो वहां का इतिहास अलग है। द सेपरेशन और bifurcation took place in the battle of Panipat. तो जो सेपरेशन है, जो विभाजन है या बाइफर्केशन है, उसको विभाजन ही कहते हैं, वह कब हुआ? यानी कि वहां तक तो इतिहास सेम चल रहा था, लेकिन अंतर कहां आ गया, इतिहास बट कहां गया, सेपरेट कहां हो गया? तो वह बैटल ऑफ पानीपत में जाकर के सेपरेट हुआ। यानी कि इतिहास पूरा यूं चले आ रहा है, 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 दोनों संसारों का इतिहास बिल्कुल समान चल रहा है। जैसे ही बैटल ऑफ पानीपत में विश्वास राव को गोली लगती है, बस उसी पॉइंट से दो इतिहास हो जाते हैं। एक इतिहास वो चल रहा है जिसमें गोली लग गई, विश्वास राव मर गया, जिसको जिसको हम आज जानते हैं। दूसरा जो इतिहास है उसके अंदर गोली उसके पास से छू करके निकल गई और वह जीवित बच गया, और वहां से एक नए इतिहास की शुरुआत हो जाती है। तो वह एक ही बिंदु है जहां से दो इतिहास बन जाते हैं, एक वह इतिहास जिसे हम जानते हैं और एक वह इतिहास जो दूसरे संसार का है। You neither travel to the past not the to the future, ना तो तुमने पास्ट में ट्रेवल किया है और ना ही तुमने फ्यूचर में। You were in the present but experiencing a different world, तुम वर्तमान में ही थे लेकिन तुम एक अन्य या दूसरे संसार का अनुभव कर रहे थे। ऑफ कोर्स, निसंदेह, by the same token there must be many more different worlds arising out of Bifurcations at different point of time. तो निसंदेह सेम टोकन जो है जिसके बारे में हम मान सकते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग संसार हो सकते हैं जो कि विभाजन से पैदा हो रहे हैं, विभाजन से उत्पन्न हो रहे हैं at different point of time, अलग-अलग समय के बिंदु पर। एज राजेंद्र कंक्लूडेड, जैसा कि राजेंद्र ने कंक्लूड किया, निष्कर्ष निकाला, अपनी बात को खत्म किया, Gangadhar Pant asked the question that was bringing to bother him most. तो राजेंद्र जो है कंक्लूड कर दिया था, उसने निष्कर्ष निकाल दिया था उन सारी बातों का। Gangadhar Pant asked the question that was beginning to bother him most, उसने वह प्रश्न पूछना शुरू कर दिया जो उसे बहुत ज्यादा परेशान कर रहा था। But why did I make the transition, तो सीधा सा प्रश्न आया कि मैंने ये ट्रांजिशन क्यों किया, मैंने ये परिवर्तन क्यों किया, क्यों मैं दूसरे संसार में गया उसे जानने के लिए। If I knew the answer I would solve a great problem. Unfortunately there are many unsolved question in science and this is one of them. तो दुर्भाग्य की बात है कि अगर मुझे इस प्रश्न का उत्तर पता होता तो मैं और महान समस्याओं का भी हल निकाल सकता था। दुर्भाग्य की बात है बहुत सारे अनसॉल्व्ड क्वेश्चन हैं, ऐसे प्रश्न हैं जिनका समाधान हम नहीं निकाल सकते। इन साइंस, विज्ञान में, this is one of them, और यही उनमें से एक है। But that does not stop me from guessing, लेकिन ये कि भाई बहुत सारे प्रश्नों का उत्तर नहीं मिलता है विज्ञान में, बहुत सारी चीजें अतार्किक अवैज्ञानिक होती है लेकिन सत्य होती हैं, तो that does not stop me from guessing, ये मुझे अनुमान लगाने से नहीं रोक सकता। Rajendra smiled and proceeded, Rajendra मुस्कुराया, आगे बढ़ा। You need some interaction to course a transition, तुम्हें एक इंटरेक्शन की, कुछ बातचीत करने की आवश्यकता है, टू कॉज, जिससे कारण पता, पता लगाया जा सके ट्रांजिशन का, कि तुम एक संसार से दूसरे संसार में तुमने परिवर्तन क्यों किया, तुम वहां क्यों गए। परहैप्स, शायद, at the time of the collision, जिस समय तुम टकराए थे ट्रक से, you were thinking about the catastrophe, तुम कैटेस्ट्रॉफी के बारे में ही सोच रहे थे, उसकी जो थ्योरी है, उसके जो सिद्धांत है उस पर विचार कर रहे थे। And its role in wars, और इसकी क्या भूमिका हो सकती है वॉर्स में, युद्धों में। Maybe you were wondering about the battle of Panipat, हो सकता है तुम शायद विचार कर रहे हो बैटल ऑफ पानीपत के बारे में। Perhaps the neurons in your brain acted as a trigger, और हो सकता है कि तुम्हारे दिमाग में, तुम्हारे ब्रेन में, बुद्धि में जो न्यूरॉन्स हैं वह एक ट्रिगर की तरह एक्ट कर दिए कि मतलब तुरंत तुम उसी संसार में चले गए। अ गुड गैस, ये एक अच्छा अनुमान है। I was indeed wondering what course history would have taken if the result of battle had gone the other way. बिल्कुल प्रोफेसर गायतोंडे कहते हैं कि मैं यही सोच रहा था कि निश्चित तौर पर मैं यही विचार कर रहा था, सोच रहा था कि कैसी होती हिस्ट्री अगर जो रिजल्ट है, जो परिणाम है बैटल का, वो दूसरे तरीके से होता जिसमें मराठा जीत जाते। प्रोफेसर गायतोंडे कहते हैं that was going to be the topic of my thousand presidential address, कि ये मेरा टॉपिक होने वाला है, मेरा सौवा हजारवा, सॉरी, क्योंकि ट्रिपल नाइन तो पहले हो चुके थे, अब कौन सा होगा? तो ये हजारवा मेरा जो प्रेसिडेंशियल एड्रेस होगा, जहां मैं प्रेसिडेंट बन के जाऊंगा और लोगों को संबोधित करूंगा। एड्रेस करने का मतलब होता है लोगों को संबोधित करना। तो जब मैं लोगों को संबोधित करूंगा तब मैं इसी बारे में बात करूंगा। Now you are in the happy position of recounting your real life experience rather than just speculating. Rajendra laughed but Gangadhar Pant was grave. तो अब तुम एक खुशनुमा परिस्थिति में हो जब तुम फिर से रिकाउंट कर रहे हो, याद कर रहे हो, फिर से वर्णन कर रहे हो योर रियल लाइफ एक्सपीरियंस, अपने वास्तविक जीवन के अनुभवों का, बजाय उसके जस्ट स्पेकुलेटिंग, यानी कि तुम अब बस अनुमान नहीं लगा रहे हो। राजेंद्र ये कहकर के हंसता है, लेकिन गंगाधर पंत जो है वह इस बात को सुन के गंभीर हो जाते हैं। नो राजेंद्र, नहीं राजेंद्र, माय थाउजेंड एड्रेस, मेरा हजारवा जो व्याख्यान होगा, was made on the Azad Maidan, वह मैंने आजाद मैदान में दिया था। When I was so rudely interrupted, जब मुझे बहुत ही असभ्यतापूर्वक तरीके से बीच में ही रोक दिया गया था। नो, नहीं, the professor Gaitonde who disappeared while defending his chair on the platform will now never be seen presiding at another meeting. नहीं, प्रोफेसर गायतोंडे जो कि गायब हो गए थे जब वो डिफेंड कर रहे थे, जब वो रक्षा करने का प्रयास कर रहे थे अपनी चेयर का उस प्लेटफॉर्म पर, वो अब कभी भी प्रेसिडिंग यानी कि अध्यक्षता करते हुए दिखाई नहीं देंगे किसी अन्य मीटिंग में। I have conveyed my regrets to the organisers of the Panipat seminar. मैं अपने रिग्रेट यानी कि मैं अपने जो भी पछतावे की बात है वो कन्वे कर चुका हूं, बता चुका हूं जो ऑर्गेनाइजर थे, जो व्यवस्थापक थे उस पानीपत सेमिनार के। ठीक है, तो अब वो कह रहे हैं कि भाई मैं अब कभी भी व्याख्यान नहीं दूंगा या व्याख्यान नहीं करूंगा। तो उम्मीद करता हूं गाइस ये लेक्चर आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अधिकांश जो भाग है इस लेक्चर का वो काल्पनिक है। यहां पर दो मित्र जो हैं बैठ करके एक दूसरे से बात कर रहे हैं, वास्तविकता में क्या हुआ होगा उसका अनुमान लगाने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, और दो यहां पर थ्योरी हमें देखने को मिलती है कि ये हुआ होगा या ये हुआ होगा। ठीक है, तो इन दो थ्योरीज के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया, हम लोगों ने बात की। उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon. Bye.